स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं लंका प्रीमियर लीग का मैच नंबर पंद्रह जो कि यहाँ से खेला जाएगा da vs gg, मतलब कि डैम्बुला ओरा और गेल ग्लेडिएटर्स के बीच में। तो ऐसे में दोनों टीमों के क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन, खिलाड़ी क्या कुछ रिकॉर्ड रखते हैं, वीडियो में फुल डिस्कस किया जाएगा। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप लोग telegram पर नहीं हो तो आ जाना, जिसका लिंक मैंने दे दिया है वीडियो के comment बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में। और अगर लिंक वर्क ना करे तब आप लोग देखो क्रिक टू फाइव एट जीरो इतना लिखकर सर्च करके आ सकते हो। देखो बताता चलो ये सेकंड चैनल है तो हो सकता है आपके आते आते सब्सक्राइबर घट बढ़ भी सकते हैं। देखो सेकंड चैनल है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग आ जाना, सब्सक्राइबर की चिंता मत करना, लेकिन हाँ सही जगह पे आना। और कैसे मालूम करोगे कि आप सही जगह पे आए हो कि नहीं, तो इसके लिए पिन मैसेज चेक कर लेना। चार नवंबर छः जून का मैसेज होगा तो आप लोग सही जगह पे आए हो, ठीक है दोस्तों। तो इतना आप लोग करके आ जाना। चलो फाइनली हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तीन बज के तीस मिनट पे आप लोगों को यह मुकाबला होता हुआ दिख जाएगा। बताता चलो ग्राउंड भी चेंज हो चुका है। आर प्रिमसा आर प्रेमसन्ना स्टेडियम कीटरामा कोलंबो का ग्राउंड रहने वाला है। नाम बहुत टेढ़ा मेढ़ा है, बस इतना याद रखो कोलंबो का ग्राउंड रहने वाला है। अब यहाँ पे पिच रिपोर्ट कोई भी अवेलेबल नहीं हुई है। आफ्टर टॉस आप लोगों को पिच रिपोर्ट मैं बता दूंगा, जब टॉस हो जाएगा तो आप लोग telegram पर आना, वहाँ पे पिच रिपोर्ट बता दूंगा। हाँ ये देखो टी ट्वेंटी डोमेस्टिक जब जब इस ग्राउंड पे होता है क्या कुछ होता है। उन्नीस मुकाबले खेले गए हैं, बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने ग्यारह, चेज करने वाली टीम ने आठ मुकाबले को वोन किया है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ पचास के समथिंग है। तो इससे आप लोग थोड़ा सा अंदाजा लगा सकते हो कि बैटिंग करने के लिए बहुत अच्छी सरफेस नहीं है, आप लोगों को बॉलर्स अच्छा खासा करते हुए दिख सकते हैं। जाफना किंग्स का यहाँ पे हाईएस्ट स्कोर दो सौ सात रन छह विकेट के नुकसान पे है। लोएस्ट डैम्बुला जायंट्स का उनहत्तर रन बना के पूरी टीम ऑल आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न पे नजर डालते हैं तो एक सौ पचास के अंदर ग्यारह बार स्कोर बना, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में दो बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में भी दो बार, बाकी एक सौ नब्बे से ज्यादा चार बार स्कोर बना है। तो जो कि सबसे ज्यादा स्कोर बना है वो बना है एक सौ पचास से कम, और यहाँ पे भी जो कि एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ पचास के समथिंग ही है। तो थोड़ा सा मतलब ना बॉलर्स को ये पिच ज्यादा आप लोगों को फेवर करती हुई दिख सकती है। खैर आफ्टर टॉस आप लोग telegram पे रहना, वहां पे मैं एक्यूरेट पिच रिपोर्ट बता ही दूंगा। बात करते हैं दोस्तों यहाँ से dg की क्या कुछ possible playing eleven with recent score card रहने वाला है। तो शेवन डैनियल के साथ आप लोगों को लसित कॉप्सुले ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। पिछले मुकाबले में खैर दोनों का ही यहाँ पे खाता नहीं खुल पाया था और दोनों मतलब कि यंग खिलाड़ी हैं, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन भी नहीं रखी जा सकती है। लेकिन जैसे कि श्रीलंका की स्थिति इस समय है, आ, इनको अच्छा खिलाड़ी निकालना पड़ेगा। जॉर्डन कॉक्स की बात करते हैं, सोलह रनों का स्कोर इन्होंने किया था, ये एक हार्ड हिटर बैट्समैन है, आप लोगों को अच्छा खासा करते हुए दिख सकते हैं। बाकी भानुका राजापक्सा, इन्होंने भी मात्र चार ही रन का स्कोर कर पाए थे और यही रीजन था कि इनकी टीम पिछले मुकाबले में अंडर सौ रन आउट हो गई थी। सौ रन के अंदर आउट हो जाना, समझ सकते हो आप लोग बैट्समैन क्या कुछ परफॉर्मेंस दिए ही होंगे। टॉम एबल की बात करते हैं, ये खेले थे, इनका भी खाता खैर नहीं खुला था। बाकी दसुन सन का बीस रनों का स्कोर किए थे, बॉलिंग नहीं किए थे। चतुरंगा डिसिल्वा की बात करते हैं, ग्यारह रनों का स्कोर ये किए थे, बॉलिंग से इनको विकेट नहीं मिला था। बाकी पाइलविन मिकरिन को भी कोई विकेट नहीं मिला था। प्रमोद मधुशान ने तेईस रनों का स्कोर किया था, बॉलिंग से एक विकेट निकाले थे।
नीचे से देखिए नूर अहमद की बात करते हैं, पिछले दो मुकाबले से खैर इनको भी कोई भी विकेट नहीं मिला है। बाकी लहरू कुमारा की बात करते हैं तो विकेट इनको भी नहीं मिला था। बहुत बुरा इनका टीम का परफॉर्मेंस था पिछले मुकाबले में। और यहाँ से देखो इनके तरफ से ओपन डेथ बॉलर की अगर बात की जाए तो दसून सनका, पॉलिन मिक्रिन, प्रमोद मधुशान को मान सकते हो। ओपनिंग में डेथ में पॉलिन मिक्रिन, प्रमोद मधुशान को मान के चल सकते हो। अब जो खिलाड़ी इनके तरफ से बेंच पे गए हैं आप लोग इनका रिसेंट स्कोर देख सकते हो। सिकंदर रजा एक अच्छे खिलाड़ी है, लेकिन मतलब इस सीजन इनका परफॉर्मेंस नहीं आया है। और कहीं ना कहीं ये भी कह सकते हो कि टीम इनको सही जगह यूज़ नहीं कर रही है। मिडिल ऑर्डर में पाँच छः नंबर पे खिला रही है, जो कि अमूमन तौर पे ये ऐसे खिलाड़ी हैं नहीं, या तो ये वन डाउन खेलते हैं या तो बहुत ज़्यादा खेलेंगे तो टू डाउन खेलना चाहिए। तो इतना नीचे अगर खिलाएंगे तो फिर कहाँ से परफॉर्मेंस दे पाएंगे। बॉलिंग इन्फॉर्मेशन देख लीजिए, काफ़ी ज़्यादा बॉलर्स इन लोगों की तरफ से हैं जो कि यूज़ हो जाते हैं, लेकिन जो कि अच्छी खासी ओवर डाल सकते हैं। यहाँ से लहरू कुमारा, पॉलिन मिक्रिन को ओवर मान के चल सकते हो, बाकी नूर अहमद के भी ठीक ठाक ओवर मान के चल सकते हो, ठीक है। बाकी प्रमोद मधुशान भी खेलते हैं तो अच्छी खासी ओवर कर लेते हैं, लेकिन अगर ऑप्शन की बात की जाए ना तो यहाँ से देखो रमेश मेंडिस खेलेंगे तो ये भी बॉलिंग कर सकते हैं, बाकी दसुन सन का भी बॉलिंग करते हुए आप लोगों को दिख सकते हैं। तो आप लोग खुद स्क्रीनशॉट ले लेना, एक बार अच्छे से रीड कर लेना, ठीक है। बात करते हैं दूसरी जो कि जीजी की टीम होने वाली है, इनके तरफ से खिलाड़ी क्या कुछ अभी तक कर रहे हैं तो देखोगे तो थनुका दबारे के साथ आप लोगों को यहाँ से कुशाल मेंडिस ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। दोनों ही पिछले मुकाबले में अच्छा स्कोर किए थे। और दबारे की बात करते हैं तो तैंतीस रनों के स्कोर ये किए थे और अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिया है, अगर इनका पहला मुकाबला जीरो रन वाला छोड़ दिया जाए तो। बाकी मेंडिस ये तो एक टीम के कैप्टन भी है, काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी, इनके बारे में खैर बताने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए। बाकी लहरू उदारा की बात करते हैं तो चौबीस रनों के स्कोर ये किए थे। अशरफ शफीक के भी अंठावन रन थे, अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिया था। अनवर अली जो कि एक बैटिंग मतलब करते हैं, लेकिन बॉलिंग से तीन विकेट इन्होंने चटका दिया था। इमाद वसीम की बात करते हैं तो बॉलिंग से खैर खाता नहीं खुल पाया था इनका। नुवांदी फर्नांडो की बैटिंग नहीं आई थी यहाँ से। वहाब रियाज की बात करते हैं तो एक विकेट इन्होंने निकाला था, बाकी नुवान थुसारा को तीन विकेट मिला था। वहीं लक्षण संदाकन की बात करते हैं तो इनको कोई विकेट नहीं मिला था। अब देखो इनके तरफ से जरा हम लोग ओपनिंग डेथ बॉलर देख लिया जाए तो वहाब रियाज के साथ आप लोग इमाद वसीम को ओपनिंग में, डेथ में अनवर अली, नुवान थुसारा को मान के चल सकते हो। अब जो खिलाड़ी इनके तरफ से बेंच पे गए आप उनका रिसेंट का स्कोर देख सकते हो। अब मुझको लगता है इस मुकाबले में आप लोगों को नुवान प्रदीप खेलते हुए दिख सकते हैं, काफ़ी बेटर इनका रिकॉर्ड है, आप लोग देख सकते हो अभी तक मतलब चार मुकाबले खेले हैं और छः विकेट इन्होंने चटकाया है। तो अगर खेलेंगे तो ये आप लोगों को अच्छे खिलाड़ी रह सकते हैं। इनके तरफ से बॉलिंग इन्फॉर्मेशन देख लीजिए जो कि अच्छी खासी ओवर करते हैं। तो यहाँ से अनवर अली पिछले मुकाबले में खेले थे, चार ओवर की बॉलिंग भी किए थे। वहाब रियाज, इमाद वसीम, नुवान थुसारा और लश्कन संदाकन, इनके तरफ से ज़्यादा खैर बॉलर ये लोग यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो प्रॉपर पांच ही बॉलर के साथ खेलते हैं, एक आध अगर पार्ट टाइमर कोई खिला लेगा तो मैं बता दूंगा। देखो डैम्बुला जायंट्स के ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड है। अब रिसेंट में काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं मुकाबले, तो रिसेंट स्कोर से खैर मालूम चल जा रहा है, लेकिन हाँ कोई अगर बेंच से खिलाड़ी फिर भी खेल लेता तो आप लोग बिल्कुल यहाँ से रीड वगैरह करके चल सकते हो। बाकी यहाँ से देख लो दूसरी टीम भी है जो उनके तरफ से भी उनके ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का रिकॉर्ड है, तो आप लोग इनके तरफ से भी रीड वगैरह करके चल सकते हो, ठीक है दोस्तों।
होप वीडियो अच्छी लगी लाइक करना, जो लोग चैनल पर होंगे सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना। चलो देखते हैं dream11 पर हम लोगों की क्या टीम बनकर रेडी हो रही है। देखो दोस्तों बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन से, उससे पहले बता दूं देखो छोटी सी वीडियो है यार, मात्र छह मिनट की वीडियो, तो एक बार थोड़ा सा छह मिनट देखकर आप लोग देख ही सकते हो वीडियो, तो देख देना यार छह मिनट प्लीज। बाकी देखो यहाँ पे बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन की, तो फिलहाल कुशाल मेंडिस और जॉर्डन कॉक्स को मैंने टीम में ट्राई किया है। बाकी दोनों ही क्या अच्छे मतलब बैट्समैन है, ठीक है, कम गेंदों में ज़्यादा आप लोगों को रन करके दे सकते हैं और हम लोगों को फैंटेसी में पॉइंट से मतलब होता है, तो अच्छा खासा पॉइंट प्रोवाइड करा सकते हैं स्ट्राइक रेट वगैरह के, ठीक है। वीडियो को लाइक करना, जो लोग चैनल पर होंगे सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बात करते हैं यहाँ से बैटिंग सेक्शन से, तो दसुन सन का एक ऑलराउंडर खिलाड़ी है, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकते हैं, टॉप फाइव के अंडर बैटिंग करेंगे तो इंपॉर्टेंट लग रहा है। बाकी भानुका राजापक्सा और टी डाबरे को मैंने टीम में ट्राई किया है। बहुत सारे लोग यहाँ से एन फर्नांडो को अपने टीम में ले जा रहे हैं, लेकिन फर्नांडो पांच नंबर पे खेलने वाले हैं, डाबरा ओपनिंग करेंगे और अभी तक देखोगे तो अच्छा खासा इन्होंने पॉइंट भी दिया हुआ है और एवरेज इनका पॉइंट अड़सठ पॉइंट है, तो मतलब हर मुकाबले में अड़सठ पॉइंट प्रोवाइड कराना बहुत बड़ी बात होती है। दो विकेट से ज़्यादा का पॉइंट ये दे देते हैं, तो ऐसे में इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों बात करते हैं तो देखो फिलहाल तो सिर्फ मैंने इमाद वसीम को लिया है, अगर इफ्तिकार अहमद खेलेंगे तो ये इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। बाकी सिकंदर रजा देखो मौका नहीं दिया जा रहा है, नहीं तो खिलाड़ी तो लाजवाब है, इनके बारे में बताने की आवश्यकता पड़नी नहीं चाहिए और कोई कोई यहाँ पे ज़्यादा सेफ में दिख नहीं रहा है। बॉलिंग सेक्शन से बात करते हैं तो बॉलर्स मैंने ज़्यादा अपनी टीम में लिए हैं क्योंकि एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखो यहाँ पे तो 140 ही खैर दिखा रहा है dream11 में, लेकिन आप लोग कहीं ना कहीं 150 के समथिंग मान के चल सकते हो, ठीक है। अगर 150 भी बनता है तो बॉलिंग फ्रेंडली ही विकेट रहने वाली है, तो इस प्रकार बॉलर आप लोगों को अच्छा खासा करते हुए दिख सकते हैं मेरी प्रिडिक्शन के तहत। और पिच रिपोर्ट आफ्टर टॉस तो बता ही दूंगा। तो फिलहाल देखो लहरू कुमारा, एन थुसारा, नुआन प्रदीप, प्रमोद मधुशान और वहाब रियाज को टीम में मैंने ट्राई किया है। अब देखो नुआन प्रदीप पिछला मुकाबला खेले नहीं थे, उससे पहले खेले थे तो माइनस में पॉइंट दिए थे, ठीक है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। लेकिन उससे पहले हमेशा कंटिन्यूसली यहाँ पे इन्होंने अच्छा खासा पॉइंट दिया है, तो फिलहाल इस वजह से मैंने अपनी टीम में इनको ट्राई किया है और हो सकता है इस मुकाबले में इनको खिलाया जाए तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाले हैं। बात करते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो देखिएगा फिलहाल मेरे कैप्टन यहाँ से कुशाल मेंडिस रहने वाले हैं, ओपनिंग के साथ साथ विकेट कीपरिंग करेंगे, बेस्ट में रहने वाले हैं। वीसी के तौर पे ना आप ये कर सकते हो, जिसकी टीम फर्स्ट बॉल करेगी उसके डेथ को बॉलर को बना सकते हो। जैसे कि मान लो gg की टीम फर्स्ट बॉल करती है तो थुसारा नुआन प्रदीप को आप लोग बना के चल सकते हो, बेस्ट पे रहने वाले हैं। बाकी डीए की टीम फर्स्ट बॉल करेगी तो लहरू कुमारा को बना के चल सकते हो। फिलहाल देखो मेरे वाइस कैप्टन यहाँ से लहरू कुमारा रहने वाले हैं। आप लोग देख लीजिए कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है, जहाँ पे कैप्टन कुशाल मेंडिस है, वाइस कैप्टन लहरू कुमारा है, कुछ ये खिलाड़ी टीम में, लेकिन फाइनल टीम है नहीं। ये फाइनल टीम के लिए आफ्टर टॉस आप लोगों को आना पड़ेगा telegram पे, तो आ जाना। किस प्रकार आना है मैंने सब कुछ बता ही दिया है, जैसे क्रिक टू फाइव एट जीरो इतना लिख कर भी सर्च करके आ सकते हो। सेकंड चैनल है तो हो सकता है सब्सक्राइबर घट बढ़ भी सकते हैं, स्कैनर है स्कैन भी करके आ सकते हो। आने के बहुत सारे जरिए आप लोग आ जरूर जाना, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करना, जो लोग चैनल पर होंगे सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और अगर हाँ वीडियो स्किप करके देखे तो प्लीज़ यार पूरी वीडियो जरूर देख लेना, बहुत छोटी सी वीडियो है, मात्र नौ मिनट की वीडियो, तो नौ मिनट देकर वीडियो देख ही सकते हो। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।